बारत की बहु चचित फिल्मी पत्री का नमस्कार सीने आजकल न्यूज में आपका स्वागत और मैं हूँ आपके साथ चेतना चौधर चले रूप करते बड़ी खबरों की और अन्डिय के और से राष्टरपती पत् की उमिदवार बनाए गए रामनाथ कोवीद ने चुनाव में भारी अंतर से यूपीए की उमीदवार मीरा कुमार को हरा दिया कोविन देश के चौदवे राष्टरपती होंगे वे 25 जुलाई को राष्टरपती पद की शपत लेंगे बता दे की रामनाक कोविन पूर्व राष्टरपती के आर नारायन के बाद देश के दूसरे दलित राष्टरपती होंगे जम्मू कश्मीर के पूर्ट सीम फारुक अब्दुल्ला ने जम्मू कश्मीर की समस्या पर बड़ा बयान दिया है उन्होंने कहा है कि कश्मीर की मुद्दे पर भारत को अमेरिका और चीन की मदद स्विकार कर लेनी चाहिए वहीं अब्दुल्ला के इस बयान पर जबू कश्मीर के उपमुखे मंत्री निर्मल सिंग ने कहा है कि फारुक तो कहते थे कि पाकिस्तान पर हमला करना चाहिए आज ऐसे बयान दे रहे हैं ये नीचले इस तरकी बात करते हैं रिलाइस इंडस्ट्रीज के चेर्मन मुकेश अमबानी ने सम्हू की 40 वी सालाना आम महासभा में एक बार फिर से टेलिकॉम सेक्टर में हलचल मचाते हुए जियोफॉन लाँच किया है अमबानी ने सभी को चौकाती वी ऐलान किया है कि ये जियोफॉन यूजर्स को फ्री में मिलेगा जियोफॉन लेने वाले लोगों को सिक्चॉर्टी मनी के तौर पर पंद्रा सो रुपी चुकाने होंगे जिसे तीन साल बात कभी भी वापस लिया जा सकता है गुजरात में कॉंग्रिस के दिगज नेता शंकर सिंग वागेला अपने 77 वे जरम दिन पर बीजेपी में शामिल होने की घोशना कर सकते हैं फिर चर्चा में हैजबार चर्चा किरनबेदी की पोस्ट्रों की हो रही है जिसमें उन्होंने महाकाली और हिटलर के रूप में दिखाया गया है उन्होंने खुद इन पोस्ट्रों को पीट कर शेयर किया है मोतिहारी के कई प्रखंडों में रामनात कोविन के राश्टरबती बनने के बाद खुशी की लहरे विशेश का दलित बस्तियों में जश्न मनाया गया और मिठाईया बाटी गए इस दोरान बीजेपी के वरिश टेताओ के साध्व धायक सचिंदर प्रसाद सिंग भी मौजूद रहे लोगों ने एक दूसरे को गुलाल लगा कर बढ़ाई दी आरा के महादेवर ओर के दक्षिन में इस्तिश श्री श्री एक्सवाट बाबा जगेश्वर महादेव जी उर्फ बुडवा महादेव जी के मंदिर में भक्तों का ताता लगा हुआ है ये मंदिर लगबख 500 साल से अधिक पुराना है यहां स्वेम भू शिवलिंग है शिवरात्रियों सावन में भीर विशेश बढ़ जाती है बतादिर कि इस मंदिर में भीम और सभी पांड़ों ने अग्यात वास के दोरान पूजा की थी आम आदमी पार्टी की विधायक प्रकाश जारवाल के खिलाफ केस दर्च किया गया है जारवाल की खिलाफ एक महिला से अभधरता का आरोप है जिसके बाद उनके खिलाफ एफ़ाया दर्च की गई है महिला ने आरोप लगाया है कि विधायक प्रकाश जारवाल ने उसकी चुन्निक ही चे इसके अलावा उसके साथ धक्का मुक्की की CID ने जलपाई गुड़ी बाल तसकरी मामले में पूछटाच करी BJP की राज्जे सभा सदस्य रूपा गाउगुली पार्टी के राष्टे महसाचीब कैलाश विजवर्गे और दो अन्य निताओं को आज समझ जारी किया इसके कुछी घंटो बात कैलाश विजवर्गे ने समन को हताशा और राज्जनितिक प्रती शोट का प्रतीक बताया फरिदाबाद के सूरजकूर इलाके में एक चलती कार में परफ्यूम लगाना एक बिजनसमान को भारी पड़ गया बिजनसमान ने जैसे ही लाइटर जलाया उनके कपलों में आग लग गई इसके बाद कार नियंतरन से बाहर होका डिवाइडर पर लगे पोल्स से टकरा गई फिलहाल गुरगाम निवासी इस वेपारी को सेक्टर 21A इस्तित एशियन अस्पताल में भरती कराया गया है चीन के एक नागरिक को फरजी टिकट पर इंद्रा गांधी अंतराष्ट्य हवाइडे में प्रवेश करने के आरोप में पकड़ डिया गया है CISF के एक वरिश अधिकारी ने बताया है कि केंद्रिय ओद्योगिक सुरक्षा बल के जवानों ने उसे टर्मिनल इमारत के भीतर संदिक्द रूप से घुस्ते वे देखा भारत और चीन के बीच चल रहे है दोकला मिवाद में अब पाकिस्तान के उच्चायुक्त अबदिल बासित ने भारत में चीन के उच्चायुक्त लू जहाओ हुई और भुटान के उच्चायुक्त वेट सौप नमगील से मलाकात की है पाकिस्तान को एक अमेरीकी रिपोर्ट में आतंकवादियों की सुरक्षित पनागावाले देशों की सूची में शामल क्या गया है मंतराले की प्रवक्ता गोपाल बागले ने कहा है कि अंतराष्ट्य समुदा इस मामले में भारत के साथ है साथ ही कहा कि पाकिस्तान आतंकवात फैला रहा है केंद्रे वित मंत्री अरुण जेटलिनी दिली में प्रधार मंत्री वाई वंधना योजना कॉप चारिक रूप से शुबारम किया प्रधार मंत्री वाए वंदना योचना भारत सरकार द्वारा घोशित एक पैंशन योचना है जो विशेश रूप से 60 साल से अधिक आयू के वरिश्ट नागरी को के लिए है रमजन भूमी मुद्य पर सुप्रीम कोट ने वीजे पिरनेता सुट्रे मर्णम्त सौमी के अपील पर जल्द ही सुनवाई का भरोसा दिया है ऐसी ने कहा है कि इस मुद्य पर जल्द ही सुनवाई होगी हला कि कोट ने कोई तारीख नहीं बताई है कोट केस फैसले के बाद स्वामी ने ट्वीट कर खुशी जताई E.D. ने Foreign Exchange Management Act से जुड़े IPL T20 के केस में शारुक खान को लोटिस भेजा है अफसरों की माने तो इसके चलते 76.6 करूर रुबे की फॉरन करंसी का नुकसान हुआ था अफसरों ने ये भी बताया है कि शारुक को 23 तरगस्ट को अथॉर्टी के सामने पेश होने को कहा गया है पॉपुलर रियालिटी शो बिग बॉस 11 जल्द ही चोटे परदे पर आने वाला है मेरे साथ बड़े खबर में फिलाल इतना है देशों दुने की ताज़ा तरिन खबर देखने के लिए आप देखते रही सिने आज कल नियूज नमस्कार लोगतंत्र का चाथा इस्थम्भ है मीडिया पूरे देश की खबर देश ही नहीं विदेशों की खबर हर खबर पर होगी पैनी नजर खबरे ही नहीं साथ में होगा भरपूर मनोरंजन जी हाँ तो देखते रहिए CM India TV खबरों की हाकीकत मनोरंजन के साथ कर दो देखते रहिए